हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। अच्छा देखिए, आज मैं आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, जो बच्चे खास तौर पर जिनको ये लग रहा है कि हमने अभी भी कुछ खास कोशिश नहीं की है अपने एग्जाम की प्रेपरेशन को लेकर, अगर आज से मान लो जीरो से या दस परसेंट लेवल से उठ के स्टार्ट करना चाह रहे हैं, तो अब माइंड में ये समझ नहीं आ रहा कि चीजों को किधर से पकड़ें, कैसे पकड़ें। जो सब्जेक्ट उठाते हो लगता है कि सारा टाइम इसी पे लगी जा रहा है, दूसरा कब उठाएंगे, है ना। हो सकता है आपका सिंगल ग्रुप हो, बोथ ग्रुप्स हैं। तो इस केस में आप अगर आज से भी स्टार्ट करना चाहो, देखो आज ट्वेंटी फर्स्ट मार्च है हमारे पास, तो ऑलमोस्ट मैंने इलेवन मई तक जो आपका टाइम काउंट किया था वो ऑलमोस्ट एस्टिमेटेड आपके जो इक्यावन डेज का टाइम है, अगर मैं इलेवेंथ मई तक लेके चलूं, क्योंकि डिपेंड करता है कि आप वीडियो को किस दिन देखते हो, आज देखते हो या कल देखते हो, उस हिसाब के आपके डेज हिलेंगे। तो अगर मैं इक्यावन डेज का टाइम पीरियड लेके चलूं तो उसमें आप कैसे अपने चार या आठ सब्जेक्ट्स को परफेक्टली बेस्ट आउटपुट के साथ मैनेज करोगे, वो चीज मैं आज आपको इस वीडियो में बताने लगा हूं। और हां, एक चीज आप अपने माइंड में लेके चलो, देखो इस वक्त पर आकर हर बच्चे की आउटपुट क्यों कम होती है, क्योंकि उसकी वजह यह है जब डेज जो हैं वो ऐसे आपके फिंगर्स पे काउंट होने शुरू हो जाएं कि बस इतने दिन रह गए एग्जाम को, तो वो जो प्रेशर है ना वो आपके ऊपर कि आज मेरी इतनी आउटपुट हो पाई है, मैंने सोचा ये था लेकिन उस हिसाब से कम हुई है, तो आज भी मैं कुछ खास काम नहीं कर पाया, ये जब डेली प्रेशर बनता है ना, तो इस वजह से हमारी आउटपुट और नीचे आती है। तो सबसे पहले तो आपको क्या करना है कि इस डेली वाले प्रेशर को हटाना है। तो डेली वाले प्रेशर को उठाने के हटाने के लिए हम क्या करेंगे, देखो जैसे मैंने यहां पे आपके पास ट्वेंटी सेकेंड मार्च से टाइम जो है वो काउंट किया, ट्वेंटी सेकेंड मार्च से अगर हम ट्वेंटी सेकेंड मार्च से इलेवेंथ मई तक इक्यावन डेज का टाइम लेके चल रहे हैं, तो सबसे पहला काम क्या करना है, हमने डे वाइज देखने की बजाय हम इक्यावन डेज को तीन तीन दिन के ब्लॉक में डिवाइड कर देंगे। ये आपके सामने मैंने ब्लॉक्स बनाए हुए हैं। अगर मैं तीन तीन दिन का ब्लॉक बना दूं तो इस हिसाब से आप देख सकते हो कि आपके पास टोटल सेवनटीन ब्लॉक्स बन रहे हैं। अब सेवनटीन ब्लॉक्स में टाइम कैसे लेकर चलना है, मैं आपको पूरा कंप्लीट देखना मेरी सारी बात, तब आपको सारा समझ लगेगा। देखो अगर तो आपके चार पेपर है, मींस आपका सिंगल ग्रुप है, फिर तो आप कोशिश करो कि आप कहीं ना कहीं एट्थ ब्लॉक से टेंथ ब्लॉक के अंदर अंदर आपका जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाना चाहिए, ताकि आपके पास आगे सात ब्लॉक्स बचेंगे फर्दर रिवीजन के लिए। हाँ, कोई बच्चा ये गलती ना करे कि अगर आपको लग रहा है कि आपकी ग्यारह या बारह में कंप्लीट हो रहा है तो मैं जल्दबाजी करूं, चीजों को उड़ा दूं ऐसी, वो थोड़ा काम खराब है। देखो मेरी एक सीधी सी आपको हमेशा मैं बात बोलता हूं, अगर आप चीज को समझेंगे ही नहीं अच्छे से, पीछे ज्यादा टाइम बच जाए, रिवीजन के लिए ज्यादा टाइम बच जाए, मेरी चार बार रिवीजन हो जाए, जो चीज आपको समझ ही नहीं आई उसकी रिवीजन करने का क्या फायदा। अगर समझने के लिए दो दिन ज्यादा लगेंगे तो उसकी रिवीजन आपको जो करोगे वो काम आएगी। अगर चीज ही नहीं समझ आई तो चार बार रिवाइज कर लो चाहे, है ना। जो चीज समझने के लिए जो एक उसको टाइम चाहिए वो दो, उसको दो दिन ज्यादा लग जाएंगे कोई बात नहीं, तीन दिन ज्यादा लग जाएंगे, चार ज्यादा लग जाएंगे, एक बार समझ आ गई तो ठीक है, उसकी समझ आ गई तो शायद रिवीजन की भी जरूरत ना पड़े। इस चीज को जरा अपने साथ हम यूज करेंगे, ठीक है। और हाँ, जिन बच्चों के बहुत ग्रुप्स हैं, आप भी कोशिश करो बहुत ज्यादा टाइम आगे ना बढ़ाओ। देखो, अगर आप ये सोचते हो कि हमारे पास कम से कम दस पंद्रह पंद्रह दिन तो बचे, अगर पंद्रह दिन बचाने हैं तो आपके पास पांच ब्लॉक्स पीछे बचने चाहिए, है ना, तीन तीन दिन का ब्लॉक है हमारा। तो इस हिसाब से आप ट्वेल्व थर्टीन तक मैक्सिमम कोशिश करो अपना जो टाइम है उसमें अपने सिलेबस को कंप्लीट करने की। अब यहाँ पे इतना तो मैं अज्यूम करूंगा कि अगर आपके बहुत ग्रुप्स हैं तो आपने चीजों को थोड़ा बेटर वे में पहले मैनेज किया होगा, तो उस हिसाब से जिसका सिंगल ग्रुप है वो कोशिश करो आठ से दस में कंप्लीट करने की। बोथ ग्रुप्स वाले बच्चे थर्टीन तक भी अगर क्लोज करो तो भी आपके पास आगे चार ब्लॉक बचते हैं जिसमें आप अपनी रिवीजन के बारे में सोचोगे। तो यहां आपको थोड़ा सा टाइम का ज्यादा ध्यान रखना पड़ेगा। और हाँ, अब आगे इन ब्लॉक्स में, क्योंकि मैंने आपको पहले क्या बताया, डे वाइज प्रेशर ना लो। डे वाइज प्रेशर लोगे तो आउटपुट बहुत कम जाएगी। अब हमने ब्लॉक वाइज प्रेशर लेना है। अब अगर ब्लॉक वाइज प्रेशर लेना है तो कैसे चलना है, देखो आप जिनके तो जिनका तो है ही सिंगल ग्रुप, चार पेपर हैं, जिनके बोथ ग्रुप्स हैं तो आपके आठ पेपर हैं। स्टार्टिंग में आप क्या करो, आपका जो पेपर मान लो paper number one, paper number two, paper number three और पेपर नंबर फोर, ठीक है। मान लो हमने ये चार पेपर उठा लिए। अब इन चार पेपर्स के लिए हम हमने जो भी अपनी बुक या स्टडी मटेरियल फॉलो किया है उनके जो चैप्टर्स की लिस्ट है वो सबसे पहले आप प्रिंट निकालो। जो चैप्टर्स की लिस्ट है जहां पे आपका इंडेक्स बना होता है, चैप्टर्स के नाम लिखे होते हैं। अगर आपके पास मान लो घर पे कोई प्रिंटर की फैसिलिटी नहीं है, हो सकता है कई बार ऐसा केस, तो उस केस में ये नहीं सोचना कि चलो छोड़ो बुक पर ही देख लेंगे, नहीं, आप एक कॉपी पर दस पंद्रह मिनट लगेंगे, चार पांच पेजेस लेकर वो चैप्टर्स के नाम लिख लो। ये ना सोचना टाइम वेस्ट है, ये चीज आपका आगे आने वाला कितना टाइम बचाएगी जो आज पंद्रह बीस मिनट लगाओगे वो आप अपने आप देखना। चैप्टर्स की लिस्ट बनाओ, वो अब आपके सामने कहीं पे दीवार पे लगा लो या अपने टेबल पे रख लो कि ये मेरे चार सब्जेक्ट्स की चैप्टर की लिस्ट है। अब आपका फोकस है कि मैंने अराउंड आठ से दस मान लो ब्लॉक्स में तीन तीन दिन का ब्लॉक है, मींस हमारा तीन तीन दिन का twenty four hours each day, means seventy two hours का ब्लॉक हो गया। लेकिन माइंड से निकाल दो कि एक एक दिन है ब्लॉक में, एक ब्लॉक पूरा दिन लेके चलो, ठीक है, आपका सेवेंटी टू आवर्स का एक ब्लॉक है। इस हिसाब से आप सबसे पहले तो जो आप वो चैप्टर्स की लिस्ट निकालोगे, आपके सामने ये ऐसे चारों के चारों पेपर्स होने चाहिए जब आपने अपने ब्लॉक में एक ब्लॉक में अपना टारगेट फिट करना है। सबसे पहले ब्लॉक में जब आप अपना टारगेट फिट करोगे तो सारी लिस्ट सामने रखो। अगर आपके पास कोई इंपॉर्टेंस वाइज लिस्ट है, मान लो आपके पास कोई स्कैनर पड़ा हुआ है या कुछ बच्चों ने जैसे हमारे एनालाइजर्स वगैरह बाय किए होते हैं, तो आपको वहां पे पूरा पता चल जाता है कि मई 18 ऑनवर्ड्स अभी तक कौन से चैप्टर में से हर बार पेपर आ रहा है, कितने मार्क्स का आ रहा है, ये सारी डिटेल हमारे एनालाइजर में भी रहती है, ठीक है। वो अगर देखना चाहोगे तो हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है, अगर कोई बच्चा वो सर्विस अवेल करना चाहेगा वो आपकी चॉइस है। आपके पास स्कैनर है वो भी चलेगा, अगर आपके पास अपनी बुक में कोई इंपॉर्टेंस वाइज लिस्ट है तो आप वो भी यूज कर सकते हो अगर आपको टीचर ने क्लास में दी, ठीक है। मैं तो बता रहा हूं कि ये ऑप्शंस होती हैं अवेलेबल। अब थोड़ा इंपॉर्टेंस वाइज चैप्टर्स को उठाओ कि मान लो इस सब्जेक्ट में मैं दो चैप्टर, डिपेंड करता है बड़ा चैप्टर है छोटा चैप्टर है, इसमें मैं सपोज कर लो ये एक चैप्टर, इसमें मैं ये छोटे तीन चैप्टर उठा लेता हूं। कोशिश करो एक बार तीन सब्जेक्ट को उठाओ, ठीक है, चारों की लिस्ट बना लो, तीन को उठा लिया। अब ये काम मैं मैं अपने फर्स्ट ब्लॉक में कंप्लीट करूंगा। अब आपके ऊपर देखो एक ब्लॉक है, डे वाइज प्रेशर नहीं है, तो आपकी डे की आउटपुट भी बढ़ेगी देखना, क्योंकि आपको पता होगा कि मैंने इस ब्लॉक में ये काम कंप्लीट करना है, मैंने ये चैप्टर अपने माइंड में रखो कि बस तीन दिन के बाद मैंने ये चैप्टर, मींस एक ब्लॉक के बाद मैंने ये चैप्टर के ऊपर क्रॉस मारना है, मुझे मेरे को क्रॉस दिखना चाहिए, ये आपके अंदर अपनी डेडिकेशन होनी चाहिए, मुझे क्रॉस दिखना चाहिए, ठीक है। अब आपने इन चैप्टर्स के ऊपर क्रॉस मार दिया मान लो एक ब्लॉक के बाद, अब आप दोबारा डिसाइड करोगे कि इस बार ऐसा करते हैं, इस सब्जेक्ट को साथ में ले लेते हैं, इसके सब्जेक्ट के मैं इस ब्लॉक में ये तीन चैप्टर्स उठाने लगाऊं, इसका मैं एक उठाने लगाऊं। अब मान लो कभी बीच में ऐसा आ जाए कि आपके पास किसी सब्जेक्ट का कोई चैप्टर बहुत बड़ा आ गया, मान लो सीए फाइनल का स्टूडेंट है, वो होल्डिंग को उठा रहा है, ठीक है, तो आपको पता है कि वहां पर आपका मिनिमम इतने मार्क्स का तो वैसे क्वेश्चन पेपर में आना ही आना है, तो उस हिसाब से आप अपने चैप्टर्स को थोड़ा सा एडजस्ट कर लो। लेकिन ये चीज फिर से बोलूंगा, सोचकर चलना कि कितने नंबर ब्लॉक तक आपने अपना काम कंप्लीट करना है। इंपॉर्टेंस वाइज इसलिए बोल रहा हूं कि 100% अगर काम ना भी कर पाए, अगर आपको लगे कि टेंथ ब्लॉक तक पहुंचने वाले हैं, अभी भी मेरा 25-30% सिलेबस पेंडिंग है, तो वो वो आपको नजर आना चाहिए जो आपका अनइम्पॉर्टेंट है, ताकि जब आप रिवीजन स्टार्ट करो अपनी फर्दर जो रिवीजन वाले ब्लॉक्स में पहुंच के, जब अपनी रिवीजन स्टार्ट करो तो वहां पे पहुंच के एटलीस्ट आपको इतनी सेटिस्फेक्शन होनी चाहिए कि जहां से मोस्टली हर बार पेपर आ रहा है, जहां आता रहता है, बीच में कभी आ गया कभी नहीं भी आ गया, वो मेरे सारे एरियाज कवर्ड है। और जो मेरा थोड़ा सा अनइम्पॉर्टेंट मेरे हिसाब से लग रहा था, देखो हर बच्चा एनालाइज तो जरूर करता है हर एक चीज को, है ना, बिना एनालाइज के एग्जाम देने जाओगे तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं हम कुछ जितना पॉसिबल हो सके उतना तो स्मार्ट वर्क करें ना यार। तो इस हिसाब से आप अपने सब्जेक्ट्स को अगर मैनेज करोगे, बोथ ग्रुप्स वाला बच्चा जो है वो चार पेपर्स जो हैं, कोशिश करो अगर आप मिक्सिंग भी करना चाहते हो, अगर आपको पूरा सेटिस्फेक्शन लेवल आपका है कि मैंने अपने आठ के आठ पेपर ही देने हैं, मुझे उससे कोई नहीं रोक सकता, तो यहां पे सब्जेक्ट्स की मिक्सिंग भी कर सकते हो। अगर आपको लगे नहीं अभी भी कहीं ना कहीं शक है, तो पहले एक ग्रुप के, और वो भी वो ग्रुप पहले उठा लो जो आपका स्ट्रांग है, ताकि उसको वाइंड अप कर सको।
बाकी कोई इस पॉइंट्स पर जो जो मैंने डिस्कशंस की हैं, कोई क्वेरी होगी, डाउट होगी, मुझे कमेंट बॉक्स में पूछना, मैं वहां पे रिप्लाई करूंगा, जो नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ डिस्कस कर लूंगा। इस हिसाब से डे का प्रेशर उतार के ब्लॉक वाइज आ जाओ और मेरे साथ रेगुलर बेसिस पर थोड़ा टच में रहो, चाहे कमेंट करो चाहे जैसे भी टच में रहो। तो मैं आपको इतना जरूर कॉन्फिडेंस दिलवा सकता हूं कि आपका आज तो चलो मैं 51 डेज का प्लान लेके आया हूं, आपकी प्रॉब्लम्स के अकॉर्डिंगली मैं आपको ऐसे ऐसे आइडियाज दे सकता हूं जो शायद आप अभी सोच भी ना पाओ कि आपको लगेगा नहीं अब इसका कोई सोल्यूशन नहीं है। बहुत सारे सोल्यूशंस है, बहुत सारे बच्चों के साथ मेरी इतनी डिस्कशंस हो चुकी हैं, आप मतलब मैं आपको एक्सप्लेन नहीं करता ये चीज अभी इस चीज में। बाकी आपकी प्रॉब्लम्स आएंगी, आप मेरे सॉल्यूशंस देखना, आपको सच में सेटिस्फेक्शन होगी कि हाँ यार लग रहा था कि अब नहीं हो सकता, लेकिन जल्दी हमें लग गया कि हाँ ये होने वाला है। तो ये चीज अब आप अचीव कर सकते हो। बाकी ऑल द बेस्ट सभी बच्चों को। अगर आपको लगेगा कि आपको वीडियोस आपके काम के अकॉर्डिंगली वर्थ वैल्यूएबल लग रही हैं तो आप मुझे ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है, हमारे चैनल पर। मैं आपको एक बार उसका लिंक भी दिखा देता हूं, तो आप चैनल पे ज्वाइन कर सकते हो। तो अब हम दोबारा मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपकी जो क्वेरीज होगी नीचे कमेंट बॉक्स में डाल देना। ऑल द बेस्ट, पूरे टारगेट को अचीव करने के लिए रेडी हो जाओ, ठीक है जी। Thank you so much.